रिलेशनशिप की सबसे गंदी मजाक ये है, एक टाइम पर आपका पार्टनर आपको यह कहता है कि मैं बहुत ज्यादा लकी हूं, मुझे तुम जैसा पार्टनर मिला, और एक टाइम के बाद वही पार्टनर आपको इग्नोर करता है एंड तब वो आपके बारे में ये सोचता है कि इसके जैसे तो मुझे कहीं और मिल जाएंगे। याद रखना, वो आप ही होते हो जिसके बारे में एक टाइम पर उनको गर्व महसूस होता है कि ये इंसान मेरा पार्टनर है, एंड वो भी आप ही होते हो जिसके बारे में एक टाइम के बाद वो ये भी सोच लेता है कि ये तो बहुत मामूली है, इनके जैसे तो मुझे कहीं मिल जाएंगे। जब वो आपके बारे में गर्व महसूस करता है ना, तो एक गलती कर देता है। आप जितने अच्छे होते हो ना, उनको कहीं ना कहीं आप उससे भी कहीं ज्यादा अच्छे लगते हो उस टाइम पर। एंड जब वो आपको इग्नोर करता है या जब वो आपको मामूली समझता है ना, अगेन वो फिर से गलती कर देता है, क्योंकि वो जितना आपको मामूली समझता है ना, एक्चुअल में आप उतने मामूली भी नहीं होते। वो कौन सी बात है जिसके कारण आपको पाकर उस इंसान को अपने आप पर गर्व महसूस होता है, और वो बातें कौन सी है जिसके कारण वो आपको मामूली समझ लेता है। बस इतना समझ लीजिए, आप पूरी की पूरी ह्यूमन साइकोलॉजी को समझ जाओगे। वो आपको पाकर गर्व महसूस करेगा या आपको वो इग्नोर करेगा, ये चीजें तय होती है कि इन दोनों घटनाओं के बीच में आपने अपने आप को उस व्यक्ति के सामने कैसे रखा, अपने आप को किस तरह से प्रेजेंट किया। प्रेजेंटेशन दुनिया का सबसे सबसे ज्यादा खूबसूरत कोई वर्ड है तो वो है प्रेजेंटेशन। जो तार्किक लोग होते हैं ना, वो इन चीजों के साथ बहुत ही खूबसूरती से खेलते हैं, क्योंकि जिस इंसान को ये पता चल गया कि लोगों के सामने चीजों को रखना कैसे है, वो इंसान सामने वाले इंसान को बिना बोले भी अपनी बात आसानी से मनवा सकता है। जब तक आप रिलेशनशिप में अपने आप को पार्टनर के सामने एक सही तरह से प्रेजेंट करते रहोगे ना, तब तक आपका पार्टनर आपको पाकर ना गर्व महसूस करेगा कि यार कितना बढ़िया इंसान मुझे मिला है। लेकिन आप कितने भी अच्छे इंसान क्यों ना हो, लेकिन आपको पता नहीं है कि पार्टनर के सामने मुझे अपने आप को सही तरह से प्रेजेंट कैसे करना है। वो इंसान आपको इग्नोर करेगा और बाद में आपको छोड़ देगा। ब्रांडेड कपड़े बेचने वाली कंपनीज अपने बहुत बड़े-बड़े स्टोर क्यों लगाती है? अगर वही बड़ी-बड़ी ब्रांड की जो कंपनीज होती है वो अगर रेडी लगाकर अपने कपड़े बेचे तो क्या वो अपने कस्टमर को बहुत ज्यादा सस्ते कपड़े नहीं दे सकते? अगर वो ऐसा करे तो वो अपने लाखों रुपए के खर्चों को बचा सकती है, लेकिन ऐसा करने से लोग उनकी प्रोडक्ट की वैल्यू नहीं करेंगे। एक्चुअल में ब्रांडेड कंपनीज ये चाहती है कि लोग उनके कपड़ों की बहुत ज्यादा वैल्यू करें और इसीलिए वो लाखों रुपए खर्च करते हैं सिर्फ और सिर्फ अपनी प्रोडक्ट को लोगों के सामने, कस्टमर के सामने सही तरह से प्रेजेंट करने के लिए, और इसलिए लोग उनकी बहुत ज्यादा वैल्यू भी करते हैं। मैं आपको यही समझाना चाहता हूं कि लोगों के सामने अपने आप को सही से प्रेजेंट करना सीखो, तभी रिलेशनशिप में आपकी वैल्यू होगी। सिर्फ रिलेशनशिप में ही क्यों, आपकी जॉब में, आपके बिजनेस में, जहां भी आप लोगों के साथ डील करते हो, वहां पे अपने आप को लोगों के सामने सही तरह से प्रेजेंट करो, जिसमें आपकी एफर्ट तो कम लगेगी लेकिन फिर भी लोग आपकी वैल्यू ज्यादा करेंगे। तो चलिए बात करते हैं कि खुद को सही तरह से प्रेजेंट कैसे करते हैं। लेकिन इससे पहले मैं चाहूंगा कि आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आप चाहते हो कि रिलेशनशिप में आपका पार्टनर आपकी वैल्यू करे तो सबसे पहली चीज आपको सीखनी होगी और वो चीज है मेक योर टाइम वैल्यूएबल। अपने टाइम को ना आप वैल्यूएबल बनाना सीखो। सिर्फ टाइम को वैल्यूएबल दिखाना नहीं, लेकिन एक्चुअल में आपको अपने टाइम को वैल्यूएबल बनाना है, क्योंकि लोगों को उन लोगों का टाइम नहीं चाहिए जिन लोगों के पास बहुत ज्यादा टाइम है किसी को देने के लिए। लेकिन एक्चुअल में लोगों को ऐसे लोगों का टाइम चाहिए जिनके पास रियल में दूसरों को देने का फालतू टाइम नहीं है। कई लोग ऐसे होते हैं जिनके पास बहुत ज्यादा टाइम है, टाइम ही टाइम है, वो दिन भर किसी को टाइम दे सकते हैं, दिन भर किसी से बात कर सकते हैं। लेकिन ज्यादातर लोगों को ऐसे लोगों के साथ रिलेशन नहीं बनाना। अगर ऐसे लोगों का रिलेशन अगर किसी के साथ बन भी जाता है ना, तो बहुत ही जल्दी लोग ऐसे लोगों के साथ रिलेशनशिप में बहुत ज्यादा बोर होने लगते हैं। क्योंकि अगर आप किसी इंसान के साथ दिन रात बात करोगे तो बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी है कि बहुत कम टाइम में ही आप उस इंसान से बोर होने लगेंगे। जिस दिन आपको भूख ही ज्यादा लगती है ना, उस दिन आपको नॉर्मल खाना भी ज्यादा स्वादिष्ट लगता है। लेकिन जिस दिन आपको भूख ही ना लगी हो ना, उस दिन कितना अच्छा खाना भी आपको उतना स्वादिष्ट नहीं लगता। एंड ज्यादा टाइम देने वाले लोगों की यही गलती होती है कि वो सामने वाले इंसान के अंदर भूख बनने नहीं देते, उनका इंटरेस्ट क्रिएट ही नहीं होने देते। तो रियल में लोगों को कैसे लोगों का टाइम चाहिए? लोगों को ऐसे लोगों का टाइम चाहिए जिनके पास देने के लिए रियल में टाइम नहीं है। एक ऐसे इंसान का टाइम चाहिए जिसके पास बहुत सारे काम है करने के लिए, जिसका ज्यादातर टाइम अपने काम करने में जाता है या अपनी फिटनेस के ऊपर जाता है या ज्यादातर टाइम उसका अपनी लर्निंग में जाता है या अपनी फैमिली के साथ गुजारता है। इन शॉर्ट उनके पास दूसरों को देने के लिए कोई फालतू टाइम नहीं है। अगर कोई उसको कॉल करे और पूछे कि क्या कर रहा है, तो ऐसा इंसान कभी भी ये आंसर नहीं देगा कि मैं घर में ऐसे ही फ्री बैठा हूं और बहुत ज्यादा बोर हो रहा हूं। वो हमेशा कहेगा कि मैं कुछ ना कुछ कर रहा हूं, मैं इन चीजों में बिजी हूं। ऐसे लोगों के बारे में इंसान ये सोचता है कि यार जो इंसान अपने काम में इतना ज्यादा बिजी होता है, इतना डेडिकेशन के साथ जो इंसान काम करता है, कहीं ना कहीं वो इंसान बहुत बेस्ट होगा एंड डेफिनेटली वो इंसान मुझसे तो बेस्ट ही होगा। और इसलिए लोग ऐसे इंसान को हाईली वैल्यूएबल पर्सन मानते हैं। अब कई लोगों को ऐसा लगेगा कि मेरी गर्लफ्रेंड का कॉल आएगा ना तो मैं उसको भी बोल दूंगा मैं बिजी हूं, मैं बिजी हूं, बात खत्म। नहीं, मैं सिर्फ इतना नहीं कह रहा हूं, मैं आपको ये नहीं कह रहा हूं कि सिर्फ ऐसा दिखाओ, मैं ऐसा बता रहा हूं कि आप रियल में अपनी लाइफ को ऐसा बनाए, अपने टाइम को रियल में इतना वैल्यूएबल बनाइए। अगर आपके पार्टनर को पहले से पता ही है कि यार आपके पास करने के लिए कुछ नहीं होता, पूरे दिन आप फ्री होते हो और उसके बाद भी आप उनके मैसेज को इग्नोर करें, तो ऐसा करने से आपका पार्टनर आपको वैल्यूएबल पर्सन नहीं समझेगा, इससे वो आपकी वैल्यू नहीं करेगा।
उनको आपकी लाइफ में रियल में वो चीजें दिखनी चाहिए कि यार इस इंसान की लाइफ में रियल में टाइम की बहुत कीमत है, वैल्यू है। अब कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो अपनी टाइम की वैल्यू नहीं करते, बट उनका शौक होता है हमेशा दूसरों की हेल्प करना। वो ना ये भी नहीं सोचता कि सामने वाला इंसान मुझसे हेल्प मांग रहा है या नहीं मांग रहा है, वो जस्ट दूसरों का काम करने लगता है, दूसरों को हेल्प करता रहता है। आप देखोगे कि ऐसे लोगों का लोग यूज तो बहुत ज्यादा करेंगे, लेकिन बाद में ऐसे लोगों को वो फालतू और मूर्ख ही कहेंगे। लेकिन जो इंसान अपना टाइम फालतू में दूसरों को नहीं देता, लोग ऐसे लोगों की रिस्पेक्ट करते हैं। उनके पीठ पीछे भी वो ऐसी बातें करते हैं कि यार वो बड़ा इंसान है, उसके पास टाइम नहीं होता। आपने बचपन से एक चीज नोटिस की होगी कि जब भी आपके स्कूल में कोई फंक्शन होता था, जब भी आपकी कॉलेज में कोई फंक्शन होता था, तब ना एक वहां पर बंदा आता था जिसे हर कोई चीफ गेस्ट कहते थे। और उसमें आपने एक चीज और भी नोटिस की होगी कि वो चीफ गेस्ट हमेशा लेट ही आता था। आपने वहां पर दूसरी चीज भी नोटिस की होगी कि जो वो चीफ गेस्ट था ना, वो फंक्शन पूरा होता है तब तक रुकता नहीं है, जल्दी चला जाता है और उसके बारे में ये बता दिया जाता है कि उनको जाना पड़ेगा, थोड़ा सा उनका अर्जेंट काम है। यकीन मानिए वहां से वो गेस्ट निकलकर सीधा अपने घर जाता है और आराम से सो जाता है। लेकिन वो जो चीफ गेस्ट था ना, बिना बोले सारे लोगों के दिमाग में एक बात वो बिठा कर गया कि देखो मैं बहुत ही बड़ा इंसान हूं, मेरे पास बहुत ज्यादा टाइम नहीं होता, मेरा टाइम बहुत ज्यादा वैल्यूबल है, लेकिन फिर भी मैंने आप सबको अपना कीमती टाइम दिया था। एंड वो स्टेज पे जो अनाउंस करा होता है ना, वो भी जो गेस्ट जाते हैं ना, तब उनको ऐसे ही थैंक यू बोलता है कि भाई जो आपने अपना कीमती टाइम दिया उसके लिए बहुत ज्यादा धन्यवाद। गर्लफ्रेंड के एक मिस कॉल पर बाइक स्टार्ट करके उसके पीछे भागना या उनको ये बताना कि मैं तेरे लिए ऑल टाइम फ्री हूं, यही वो सारी गलतियां हैं जिसके कारण आपकी गर्लफ्रेंड के या आपके बॉयफ्रेंड के माइंड में आपकी वैल्यू धीरे-धीरे खराब होने लगती है। अब कुछ लोग ना बहुत ज्यादा कंफ्यूज होते हैं, उनको लगता था कि यार स्टार्टिंग में मेरे पार्टनर की क्या एनर्जी थी, वो मतलब मेरी कितनी वैल्यू करता था, मेरे एक कॉल पे ना बहुत ज्यादा वो पिघल जाता था, उनका प्यार, उनका डेडिकेशन अब क्यों ना रहा, अब वो मेरी वैल्यू उतनी क्यों नहीं करता। भाई आपके पार्टनर को तब आपके बारे में ये नहीं पता था कि जो प्रेमचंद है वो मेरे एक मिस कॉल पे मेरे पीछे भागे भागा आएगा। बार बार आपने ऐसे एक्सपीरियंस करवा के करवा के ही अपनी वैल्यू खराब करी है। अगर आप अपने टाइम को वैल्यूबल नहीं बनाओगे ना, तो लोगों की नजरों में आप वैल्यूबल पर्सन कभी भी नहीं बन पाओगे। अगर आप चाहते हो कि रिलेशनशिप में आपका पार्टनर आपकी वैल्यू करे, तो ये दूसरी चीज को आपके लिए समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, जो आपको ये बताती है कि मेक योरसेल्फ लवेबल। आपको अपने आप को ऐसा बनाना है जिससे लोग प्यार करें, ऐसा व्यक्तित्व, ऐसी पर्सनालिटी, ऐसा किरदार आपका होना चाहिए कि लोगों को ऐसे लोग चाहिए जिनको वो प्यार करना एक्चुअल में चाहते हैं। अब इस बात को ध्यान से समझना, लोग ना ऐसे लोगों को प्यार नहीं देते या ऐसे लोगों को प्यार नहीं करते जिन लोगों को रियल में किसी के प्यार की नीड है, जिन लोगों को रियल में किसी का प्यार चाहिए।
लोग ऐसे लोगों को प्यार देते हैं, ऐसे लोगों को प्यार करते हैं जिन लोगों को उनकी लाइफ में रियल में प्यार की कोई नीड ही नहीं है, जिन लोगों को प्यार उनकी लाइफ में चाहिए ही नहीं। 20 साल की एज के आसपास ना लोगों को ऐसा फील होता है, लोगों के अंदर ना डिजायर क्रिएट होता है कि भाई लाइफ में कोई ऐसा होना चाहिए जो पर्सन ना मुझे समझे। उस टाइम पे इंसान को यही लगता है कि 20 साल में मैंने सब कुछ प्रॉब्लम फेस कर लिया तो कोई होना चाहिए जो मुझको समझे, जो मुझको प्यार करे। और इसलिए वो रिलेशनशिप बनाता है और वो कोई ऐसा इंसान ढूंढने की कोशिश करता है जो उसको रियल में प्यार दे। लेकिन ढूंढने से प्यार मिलता नहीं। ये भी प्यार की खासियत में से एक खासियत है। प्यार आपको तभी मिलता है जब आप प्यार को पाने की मेहनत कर करके थक जाते हो और आपके दिल से ही आवाज निकलती है कि बाहर में गया ये प्यार व्यार मुझे चाहिए नहीं। इतना ज्यादा सीरियस होकर जब आप प्यार से दूर भागने लगते हो ना, तभी आपको प्यार मिलता है। तो तब तक क्या उनका प्यार में, रिलेशनशिप में एक दो बार दिल भी टूट जाता है। करीब करीब जो उनकी एज होती है वो 25 साल हो जाती है, 30 साल हो जाती है। तो अब इन टूटे हुए रिश्तों से ना वो बहुत सारी चीजें समझने की कोशिश करता है, वो सीखने लगता है। एक्चुअल में जो एक नॉर्मल इंसान होता है ना, वो तो दो ब्रेकअप के बाद बहुत सारी चीजें सीख लेता है, लेकिन हाँ कुछ लोग नॉर्मल नहीं होते जो लाइफ टाइम कुछ चीजें नहीं सीख पाते। ये वो टाइम होता है, ये वो स्थिति और यही वो अवस्था होती है जहां पर इंसान यूनिवर्सल ट्रूथ के यानी कि सत्य के बहुत ही करीब होता है। सत्य के करीब इसलिए क्योंकि हमारे सारे धार्मिक ग्रंथ और विचारकों ने एक ही बात बताई है कि इस दुनिया में सिर्फ तुम ही अकेले हो जो अपने आप को खुश कर सकते हो, तुम्हारे सिवा इस दुनिया में कोई ऐसा इंसान नहीं है जो तुम्हें खुश कर सकता है। और इस दुनिया में आप अकेले हो, हर एक इंसान इस दुनिया में अकेला है। यही सबसे बड़ा ट्रूथ और हकीकत है। जितना जल्दी इस बात को समझ जाओ उतना जल्दी एक्सेप्ट कर लो। और दिल टूटने के बाद, बार बार दिल टूटने के बाद ना हर इंसान कहीं ना कहीं इस चीज को महसूस करता है, फील करता है। जिसमें थोड़ा सा भी दिमाग होता है ना, वो समझने की कोशिश करता है कि यार ये बात तो सही है, अकेला ही तो हूं। और कई बार नियति भी हमें हमारी लाइफ में ऐसी परिस्थितियां क्रिएट कर देती है जहां पर ना हम ऐसी चीजें सोचने पे मजबूर हो जाते हैं। कहीं ना कहीं कुदरत हमारी लाइफ में ये सारी परिस्थितियां क्रिएट करके हमें कुछ इशारे देती है, कुछ समझाने की कोशिश करती है ताकि हम रियलिटी को और ट्रूथ को समझ सके, देख सके। तो ये सारी चीजें एक्सपीरियंस करने के बाद उन लोगों को ये समझ में आता है कि दूसरों के पीछे भागने से कुछ नहीं मिलेगा, ये दुनिया तो मतलब ही है, तो अब हमें मेहनत और फोकस अपनी लाइफ बनाने में करनी चाहिए। अब ऐसे इंसान खुद को टारगेट करके ना अपनी लाइफ जीते हैं, खुद का करियर, खुद का पैसा और खुद की हैप्पीनेस, यही होते हैं उनके टारगेट। अब इस इंसान की लाइफ में कोई डिस्ट्रैक्शन तो रहा ही नहीं ना, तो ये तो कंफर्म है थोड़ा टाइम लगेगा या ज्यादा टाइम लगेगा, उस इंसान की लाइफ में या उसके करियर में ग्रोथ तो होनी होनी है। अब वो बंदा अपनी लाइफ में खुश भी ज्यादा हो रहा है क्योंकि वो जहां पर एफर्ट लगा रहा है ना, तो वो एफर्ट के कारण उसको रिजल्ट मिल रहा है, तो वो रिजल्ट के कारण वो जो कुछ भी कर रहा है ना उसे बहुत ज्यादा खुश है क्योंकि उसका टाइम और उसका एफर्ट वेस्ट नहीं जा रहा है।
उस रिलेशनशिप में जो उनके पास में रहे थे वहां पर वो बहुत ज्यादा दुखी और डिमोटिवेट फील कर रहा था, क्योंकि वहां पर जो उसने टाइम लगाया था, जो एफर्ट लगाए थे ना, वो वेस्ट हो गए थे। लेकिन यहाँ पर वो वेस्ट नहीं हो रहे, इसलिए वो बहुत ज्यादा खुश भी होगा। एंड ऑफकोर्स वो इंसान बहुत ही ज्यादा इमोशनली इंटेलिजेंट बनने लगता है, इमोशनली स्ट्रोंग भी बनने लगता है, क्योंकि अब वो इंसान ना अपना मेंटल फोकस अपनी लाइफ पे लगा रहा है, अपने काम पे लगा रहा है, ना कि लोगों के ऊपर लगा रहा है। क्योंकि सिंपल सी चीज होती है, जब जितना आप इमोशनल फोकस, आपका मेंटल फोकस रिश्तों में या लोगों के ऊपर जाता है ना, आप उतने ज्यादा अंदर से इमोशनल फील करते हैं। लेकिन जितना ज्यादा आपका मेंटल फोकस, इमोशनल फोकस आपके काम के साथ जुड़ जाता है ना, आप उतना अंदर से इमोशनली स्ट्रोंग फील करोगे। अब वो बंदा इमोशनली बहुत ज्यादा स्ट्रोंग है, इसलिए उसको किसी की नीड भी नहीं है। उसको पता है कि मुझे अपने आप को खुश कैसे रखना है। अब उसको पता है कि लोग ना प्यार को वैल्यू नहीं करते, पैसों को वैल्यू करते हैं। इसलिए उसकी लाइफ में जो डिस्ट्रैक्शन नहीं है तो वो पैसे भी कमाएगा। वो ये समझ लेता है कि लोग प्यार को नहीं पैसे को वैल्यू करते हैं। एंड जब उसकी लाइफ में कोई डिस्ट्रैक्शन रहा नहीं तो यहाँ पर वो पैसे कमाने के ऊपर ही फोकस करेगा और वो कमाएगा भी। जब एक इंसान की लाइफ में इतना ज्यादा परिवर्तन आ जाता है, जब वो इंसान अपने आप को इतना ज्यादा बदल लेता है ना, तब ऐसे लोगों के ऊपर दूसरे लोगों का ध्यान जाता है, जाता है और जाता है। ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि ऐसे लोग दूसरे लोगों की नजर से अपने आप को बचा पाए। लोग इनको नोटिस करेंगे ही करेंगे। और ऐसे लोगों को कोई मामूली समझकर इग्नोर करे, ये तो लॉजिकली पॉसिबल ही नहीं है। एक टाइम होता है जिस टाइम पर यही लोग थे जो ये सोचते थे कि यार कोई इंसान मिल जाए, वो हर इंसान से प्यार ढूंढने की कोशिश कर रहे होते हैं, हर किसी को प्रपोज करते हैं, लेकिन तब लोग इनको भगाते हैं। लेकिन इस लेवल पे आने के बाद चीजें उल्टी हो जाती है। अब हर दूसरे इंसान को ये पर्सन पसंद आता है, हर कोई इनके साथ रिलेशन बनाना चाहता है। लेकिन अब कमाल की बात यह है कि इस इंसान को किसी के प्यार की नीड ही नहीं है, फिर भी इस इंसान को प्यार करने वालों की कमी नहीं होगी, क्योंकि अब इस इंसान के अंदर वो क्वालिटीज डेवलप हो जाती है जिन क्वालिटी के कारण लोग दूसरे लोगों को प्यार करते हैं या उन क्वालिटी वाले लोगों को लोग ढूंढते हैं। आपने कई बार ऐसा सुना होगा ना कि लड़कियों को बड़ी एज वाले लड़के ज्यादा पसंद आते हैं या जो मैरिड लड़के होते हैं वो ज्यादा पसंद आते हैं। लेकिन कभी आपने सोचा कि ऐसा क्यों? क्योंकि जो 30-40 साल एज का बंदा होगा ना, वो 20 साल के लड़के की तरह प्यार के लिए रोएगा नहीं, प्यार के लिए भागेगा नहीं। वो ज्यादा मैच्योर होता है, वो ज्यादा प्रैक्टिकल होता है, उसका करियर भी बेहतर होता है एंड सबसे बड़ी बात कि वो इमोशनली बहुत ज्यादा स्ट्रोंग हो जाता है। अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई आपको प्यार करने वाला होना चाहिए, कोई ऐसा इंसान होना चाहिए जो आपको समझे, इसके लिए ना आपको पैसे कमाने की या लोगों को दिखाने की जरूरत ना पड़े, आपको किसी भी कंडीशन में वो इंसान समझे, आपको प्यार करे। तो मैं आपको यही कहना चाहूंगा कि आपको ऐसा इंसान तभी मिल सकता है जब आपकी किस्मत बहुत ही ज्यादा अच्छी हो, क्योंकि ज्यादातर लोगों की यही उम्मीद होती है, लेकिन किसी की उम्मीद पूरी नहीं होती। प्यार तो मिलता है, हर किसी को मिलता है और बहुत ज्यादा मिल सकता है, लेकिन वो तब मिलता है जब आप खुद ऐसा व्यक्ति बन जाओ, जब आपका व्यक्तित्व ऐसा बन जाए जिसको प्यार की नीड ही ना हो, उसकी जरूरत प्यार हो ही ना। आपको जरूरत है कि आप अपने आप को इमोशनली स्ट्रोंग बनाए और लोगों में प्यार ना ढूंढिए, क्योंकि ऐसा हो, ऐसा आपको कोई इंसान मिले उसकी संभावना बहुत ही कम है। ऐसे उल्टा आप अपनी लाइफ की खुशी और अपनी लाइफ का कॉन्फिडेंस अपने काम में ढूंढो, अपने काम को प्यार करो। आप अपने काम में जितना ज्यादा ग्रोथ करोगे आपका कॉन्फिडेंस भी उतना बढ़ेगा और आप इमोशनली स्ट्रोंग भी बनोगे। इसलिए प्यार ढूंढो मत, क्योंकि ढूंढने से आज तक किसी को प्यार मिला नहीं है। कई लोगों को लगता है कि ढूंढने से उनको प्यार मिला, लेकिन कुछ टाइम बाद उन लोगों को पता चलता है कि उनको प्यार के नाम पर ना एक भ्रम मिला था, एक वहम मिला था, जो दिल टूटने के बाद उनका भ्रम भी वहां पर टूट जाता है। जब आपका व्यक्तित्व इतना स्ट्रोंग बन जाता है, जब आपकी पर्सनालिटी इतनी स्ट्रोंग बन जाती है ना, तो आपके व्यक्तित्व में से एक सुगंध निकलती है जो लोगों को अपने आप आपकी ओर आकर्षित कर लेती है। आपको कुछ करना नहीं पड़ता। आपको जरूरत है सिर्फ और सिर्फ अपने आप को पूर्ण बनाने की, अपने अंदर एक कंप्लीटनेस की वाइब लाने की। और आप में वो कंप्लीटनेस तभी आ सकती है जब आपकी नीड लोगों से नहीं होती। आप अपने होने में ही खुश हो जाते हो, क्योंकि जब तक खुश होने के लिए दूसरों की जरूरत होती है तब तक कभी भी आप पूर्ण नहीं हो सकते, आप अधूरे ही रहोगे। आप जब जब ऐसे इंसानों को देखोगे ना, तो आपको ऐसे इंसानों में एक अलग आकर्षण महसूस होगा। वो आकर्षण और कुछ नहीं, वो आकर्षण सिर्फ उस इंसान का कंप्लीट होने का एक प्रमाण है। तीसरी चीज, अगर आप चाहते हो कि रिलेशनशिप में आपका पार्टनर या लोग आपकी वैल्यू करें, तो आपको एक चीज सीखनी होगी कि आपको अपने आप को विजिबल पर्सन दिखाना है। मेक योरसेल्फ विजिबल। आपको पता है आप रिलेशनशिप में होते हैं, आपको पता है आप लोगों के बीच में होते हैं, लेकिन रिलेशन में होने के बाद भी या लोगों के बीच होने के बाद भी लोग आपको देख ही नहीं पा रहे, लोग आपको समझ ही नहीं पा रहे, लोगों को आप दिख ही नहीं रहे हो। आप एक अच्छे इंसान हो, आप एक लोयल इंसान हो, आप किसी को बहुत ज्यादा प्यार देना चाहते हो, लेकिन लोग आपको कैसे जानेंगे, लोग आपको कैसे देख पाएंगे, लोग कैसे आपको ढूंढ पाएंगे? कई लोग ऐसे हैं जिनको आपके जैसा ही लोयल पार्टनर चाहिए, लेकिन उन लोगों को पता ही नहीं है कि आप कहाँ हो, वो कैसे आप तक पहुंचेंगे। जब वो आप तक नहीं पहुंच पाते तब उनके रिलेशन ऐसे लोगों के साथ बन जाते जो लोग उनको धोखा देते हैं। उनके बाद लोगों को लगता है कि यार दुनिया में अच्छे इंसान है ही नहीं, लेकिन आपके जैसे अच्छे इंसान बहुत है।
लेकिन लोग वहां तक पहुंच नहीं पाते, उनको समझ या उनको देख नहीं पाते। लेकिन एक सफल इंसान को कोई इग्नोर नहीं कर सकता। लेकिन इस दुनिया में सामान्य इंसान किसी को दिखता ही नहीं है। सफलता की टोच पर कभी भी भीड़ नहीं होती। इसका मतलब यह है कि जब आप सफल बन जाते हो ना, तो हर किसी की आपके ऊपर नजर होती है, आपकी विजिबिलिटी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। सफल होने के बाद ऐसा नहीं कि आपकी लाइफ में बुरे लोग नहीं आएंगे, सिर्फ अच्छे लोग ही आएंगे, नहीं, बुरे लोग भी आएंगे। लेकिन एक कमाल की चीज ये होती है कि लोग सफल इंसान के ऊपर ज्यादा ट्रस्ट करते हैं और जल्दी से ट्रस्ट करते हैं, क्योंकि लोगों को ये ट्रस्ट मिलता है कि जो इंसान इतना सफल है, जिसका अपनी लाइफ में, अपनी काम में इतना डेडिकेशन होता है ना, वो इंसान प्यार में या रिलेशनशिप में छिछोरा नहीं होता, उसका डेडिकेशन अपने रिलेशन में या प्यार में भी उतना ही होगा। लोग इसीलिए ट्रस्ट करते हैं क्योंकि उनको लगता है कि इंसान रिलेशनशिप में आएगा तो उसमें भी परफेक्ट ही होगा जितना वो अपने काम में है या अपनी प्रैक्टिकली लाइफ में है। तो इस तरह से आपकी लाइफ की सफलता, सक्सेस आपको बहुत बड़ी विजिबिलिटी तो देती है, लेकिन आपको एक वहां पर फायदा यह भी होता है कि लोग आपके ऊपर इन चीजों में ट्रस्ट बहुत जल्दी और बहुत ज्यादा करेंगे। एक कोई बहुत ही अच्छी सी प्रोडक्ट किसी प्रोडक्शन हाउस में बनती है, लेकिन वो प्रोडक्शन हाउस में पड़ी रहे, कभी भी शोरूम तक पहुंचे नहीं, तो क्या उसके कस्टमर, क्या लोग उस प्रोडक्ट को नोटिस कर पाएंगे? कभी नहीं कर पाएंगे। एक अच्छी प्रोडक्ट को भी शो करने के लिए एक अच्छे से शोरूम की जरूरत होती है। आप कितने भी अच्छे इंसान हो, आप कितने भी लॉयल इंसान हो, लेकिन जब तक आप सफल नहीं हो जाते, आप अपनी लॉयल्टी की घंटी अपने गले में डाल लो, ठीक है, और दुनिया को बताओ। लोगों को आप दिखोगे ही नहीं और लोग आपके ऊपर ट्रस्ट भी नहीं करेंगे। कई लोग मेरे साथ बात करते हैं और वो बताते हैं कि सर लोगों को ना तो बुरे लोग ही पसंद आते हैं, उनके लिए ही रोते हैं, ठीक है, जो उनके साथ अंत में बुरा करते हैं। हम जैसे अच्छे लोग तो किसी को पसंद ही नहीं है। और यकीन मानिए, बाहर से देखने पे उनकी बात एकदम सच लगती है। आपने कई ऐसे लोग देखे होंगे जो बहुत परफेक्ट है, लेकिन वो अपनी लाइफ में सिंगल है, उनको कोई मिल ही नहीं रहा। क्यों? क्योंकि उनको पता नहीं कि दुनिया के सामने अपनी विजिबिलिटी को कैसे बढ़ाते हैं। अगर वो ट्राई भी करते हैं ना, तो भी लोग उनके ऊपर ट्रस्ट नहीं करते। ऐसा नहीं है कि लोगों को बुरे लोग पसंद होते हैं, उनको अच्छे लोग नहीं चाहिए, उनको अच्छे लोग ही चाहिए, लेकिन वो आपको समझ नहीं पा रहे और उनका ट्रस्ट आपके ऊपर डेवलप नहीं हो पा रहा है, और इसलिए उन्हें तो ऐसा लगता है कि दुनिया में अच्छे लोग होते ही नहीं है। अब कई लोगों को ना कई बार ऐसा लगता है कि यार प्यार, रिलेशन के लिए इतना कुछ करना पड़ा है, तो इन सब सारी चीजों का क्या मतलब है, प्यार का क्या मतलब है, रिलेशन का क्या मतलब है। रियलिटी ये है, रियलिटी है कि आप जो अपने दिमाग में सोच रहे हो, आप जो एक्चुअल में चाहते हो ना कि आपके पास कुछ ना हो, ठीक है, आपकी हर कंडीशन में कोई ऐसा है जो आपको समझे और आपको प्यार करे। रियलिटी में ऐसी चीजें होती नहीं है। कहीं पर एक परसेंट चीजें देख लेते हो, बाकी इन चीजों की उम्मीद करना आपको अफसोस दे सकती है और कुछ नहीं। क्योंकि रियल में अगर ऐसा होता तो दुनिया में जितने भी गरीब लोग हैं उनको बहुत ज्यादा प्यार मिलता।
ये सारी चीजें जो हम फिल्मों में देखते हैं कि हीरो होता है वो कहीं पर मजदूरी कर रहा होता है और एक हीरोइन होती है वो बहुत ही बड़ी सुपर कार लेकर उसके पास आती है और उनको खाना खिलाती है। ऐसा पागलपन रेयरली होता है जब इंसान 20 या 25 साल की एज में होता है, जब उनके इमोशन आउट ऑफ कंट्रोल होते हैं तो कुछ-कुछ लोगों में हो सकता है, या रियली इस एज के बाद भी कहीं कहीं पर आप देखोगे, लेकिन लॉजिकली प्रैक्टिकली ज्यादातर लोग आपको ऐसे प्यार नहीं करेंगे। इस बात को समझ लो, इस बात को ध्यान से सुन लो कि ज्यादातर लोग आपको प्यार तभी करेंगे जब उनको ऐसा लगे कि आपको पाकर उनको कुछ मिल गया, आपको पाकर उनकी लाइफ में कुछ वैल्यू ऐड हो गई। लेकिन जिन लोगों को ह्यूमन साइकोलॉजी पता नहीं होती ना, वही लोग रिलेशनशिप में हमेशा हमेशा बहुत सारे लोग ऐसी गलती करते हैं, वो अपने टाइम की वैल्यू नहीं करेंगे, जिसके कारण एक टाइम के बाद उसका पार्टनर ही उसको फालतू समझने लगेगा। दूसरी बात, वो इंसान हमेशा किसी दूसरे इंसान में अपने पार्टनर में खुशी ढूंढने की कोशिश करेगा, जिससे हमेशा वो निराश होगा और उसका पार्टनर भाव खाएगा। एंड तीसरी चीज, वो हमेशा अपने करियर से ज्यादा अपने प्यार को इंपॉर्टेंस समझेगा, जिसके कारण दुनिया उसके ऊपर ट्रस्ट नहीं करेंगी, उसको नोटिस नहीं करेंगी और एंड में उसका पार्टनर खुद भी उसको नोटिस करना छोड़ देगा। तो दोस्तों, अगर आप ह्यूमन साइकोलॉजी के बारे में ज्यादा जानना चाहते हो, ज्यादा सीखना चाहते हो, तो मेरी लिखी हुई e book psychology of relation e book को आप जरूर डाउनलोड करिएगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you so much.